यस प्रीवियस वीडियो में हम लोग ने देखा था सिलेक्शन sort कैसे वर्क करता है। अभी हम इसका एनालिसिस देखेंगे, ठीक है? ना एनालिसिस हम लोग अभी जो है इसका वर्स्ट केस कॉम्प्लेक्सिटी निकालेंगे। सो वर्स्ट केस कॉम्प्लेक्सिटी में हम मान के चल रहे हैं कि लिस्ट पूरी तरीके से रिवर्स ऑर्डर में है। जैसे अगर हमको इंक्रीजिंग ऑर्डर में करना है मतलब sort, तो मान लीजिए कि वो डिक्रीजिंग ऑर्डर में मुझे पूरे लिस्ट को बार बार कंपेयर करना पड़ रहा है और हर बार मुझे नया मिनिमम मिलते जा रहा है, ठीक है? तो इसको लेके अभी हम इसको एनालाइज करने के लिए सबसे पहले मैं आपको आ, ये आप ठीक यहाँ पे आता है, देखो यहाँ पे, तो ये एग्जांपल में मैंने प्रीवियसली अगर आपने एग्जांपल देखा है तो मेरा एन कितना था, सिक्स था, तो मेरे एरे में छः एलिमेंट्स थे ना। तो अगर छः एलिमेंट है तो अगर हम देखेंगे तो एल्गोरिदम कुछ इस तरीके का था, पहले फॉर कंडीशन, फिर उसके इनसाइड में कुछ कंडीशंस, फिर इनर फॉर कंडीशन, उसके इनसाइड में कुछ कंडीशन, और फिर ये वाले कंडीशन ये आउटर वाले फॉर के लिए, ठीक है, ये आउटर वाले फॉर के लिए, ठीक है। तो अगर ध्यान से देखोगे, देखो मेरा लिस्ट एन एलिमेंट्स है, ठीक है, तो लूप जो है ना ये वाले फॉर कंडीशन के लिए सिक्स टाइम चलता है, ठीक है, छः बार चलेगा लूप, ठीक है। तो ये आपका इधर हो गया ना, अब इनसाइड आएंगे ना, ये छः कैसे हो गया, ऐसे तो लूप पाँच बार चल रहा है, लेकिन एक हम एक्स्ट्रा ले लेते हैं जब कंडीशन फेल हो जाएगी, ठीक है, तो कंडीशन फेल होगी तो हम लूप से एग्जिट कर लेंगे। तो टोटल मेरा लूप पाँच बार चल रहा है ट्रू के लिए और एक बार मेरा कंडीशन चेक हो रहा है, तो ये आउटर वाला लूप कितने टाइम्स चल रहा है, एन टाइम्स चल रहा है, ओके। ये स्टेटमेंट कौन सा है आप ध्यान रखिए, वन, तो स्टेटमेंट वन जो है कितने टाइम चल रहा है, एन टाइम्स। नेक्स्ट इनर वाला जो स्टेटमेंट है, अगर आप इनर स्टेटमेंट देखोगे फॉर लूप, ये आउटर वाले फॉर लूप के अंदर ये टू है, सिक्स, सेवन और एट, ये सारे इनर स्टेटमेंट है इस फॉर के लिए। तो इनर में जैसे ही जाएंगे तो इनर डेफिनेटली अगर आउटर सिक्स है तो इनर आप बोल, आप बोल सकते हैं कि inner statement N minus one, that is कितना, फाइव टाइम्स। तो मैंने जो एग्जाम्पल सॉल्व करके भी आपको दिखाया था उसमें जो फर्स्ट पास वन, पहला वाला जो सबसे रहेगा, उसमें आप देखना कि उस, उस पास के लिए मेरा लूप कितने बार चलते, क्योंकि मैं मैक्स निकाल रही हूँ, वर्स्ट का case condition, worst case condition में मैं मान के चल रही हूँ कि लूप हर बार मेरा क्या होगा, कंपेयर होगा, प्लस मुझे मिनिमम हर बार मिलते रहेगा, ठीक है। तो उस केस में ये जो मेरा आउटर इनर वाला स्टेटमेंट है ये कितने टाइम चला, five, that is nothing but N minus one. तो स्टेटमेंट वाला टू फाइव, उसके बाद मेरा स्टेटमेंट सिक्स सेवन और यहाँ पे स्टेटमेंट एट, ठीक है, एन माइनस वन, ये भी कितने टाइम चलेगा, फाइव टाइम्स चलेगा, ओके। ना आते हैं आप ये वाले फॉर, ठीक है, तो ये वाला वो जो फॉर लूप है, ये देखो ये फॉर लूप जो है मेरा कितने टाइम्स चल रहा है, सिक्स टाइम्स चल रहा है, ठीक है, सिक्स टाइम्स चल रहा है, लेकिन सिक्स टाइम्स चल रहा है, लेकिन किसके लिए, जब एन आपका इनिशियली ज़ीरो है, ठीक है, तो उसके लिए एन, एन जब हम फर्स्ट वाला एलिमेंट को कंपेयर करते तब सिक्स टाइम, उसके बाद वाले के लिए फाइव टाइम, उसके बाद वाले के लिए फोर टाइम, तो ये ऐसे करके, तो इसलिए मैंने यहाँ पे क्या लिखा है, समेशन ऑफ टी आई, ठीक है। तो लूप जो है मेरा वन से लेके कहाँ तक चल रहा है, एन तक चल रहा है, और समेशन कितना है, टी आई फाइव टाइम, ठीक है। नेक्स्ट उसके बाद अब ये वाला जो इसके अंदर वाले स्टेटमेंट है, तो ये इसमें एक एक्स्ट्रा जुड़ जाएगा क्योंकि ये फॉर कंडीशन ट्रू के केस में चलेगा प्लस एक कंडीशन फॉल्स के केस में भी ये चेक करेगा, तो ये वाला जो लूप है इससे एक कम अंदर वाले स्टेटमेंट्स वर्क करेंगे, तो summation of T I minus one ये फाइव टाइम्स आपका चला, ठीक है, ये फाइव प्लस वन टाइम और ये फाइव टाइम, तो ये भी अगेन समेशन में है क्योंकि ये आउटर वाले फॉर लूप के लिए बार बार वर्क कर रहा है, ठीक है। तो ये दो स्टेटमेंट्स जो है आउटर वाले फॉर लूप के लिए मल्टीपल टाइम्स ऑपरेट कर रहा है, इसीलिए हमने यहाँ पे क्या लिया है, इसको समेशन लिया है, ओके। तो अब ये सब ले लिया, तो अब इसके अकॉर्डिंग जो है आप देखो ये, ठीक है, तो सबसे पहले फॉर लूप है, कॉस्ट है, टाइम है, ठीक है। तो ये एन टाइम्स चला, ये N minus one, similarly six seven eight भी जो है एन माइनस वन टाइम चलेंगे, ठीक है। और ये वाला आउटर वाला ये जो फॉर है summation of one to N T I, और ये summation of one to N T I minus one, एक कम इससे, ठीक है। तो ये अब इसको, इसको हम ऐड करेंगे, तो इसको हम ऐड करेंगे यहाँ पे, so T N C one N C two N minus one C three summation of T I C four summation of T I minus one T I minus one C five के साथ, और C six C seven C eight क्या रहेगा, एन माइनस वन, ठीक है। अब एन को हम यहाँ लिख लिए, एन माइनस वन कॉमन निकाल लिए, अब ये समेशन को एक्सपैंड करेंगे, ठीक है। तो इसका, इसका एक्सपेंशन होता है ये, ओके, और ये जो टी आई माइनस वन है, ठीक है, इसका एक्सपेंशन होता है ये, ओके। तो अब ये जो समेशन ऑफ टी आई है ये N into N plus one by two और ये है N into N minus one by two, okay. अब इसको एक्सपैंड करेंगे, ठीक है, सब एक्सपैंड करेंगे और इसको फाइनली जब आप एन को कॉमन लोगे, एन स्क्वायर को कॉमन लोगे और एक, एक कांस्टेंट, तो ये इक्वेशन कुछ इस फॉर्म का मिलेगा, C one N square plus C three N minus C two. तो इसमें हाईएस्ट ऑर्डर आपका ये एन की कितनी है, टू, तो इसका वर्स्ट केस कॉम्प्लेक्सिटी कितना निकला आपका, ओ एन स्क्वायर।